Hello guys, welcome back to my YouTube channel the car blogger. Tata Motors Tata Nexon EV के सक्सेसफुल होने के बाद अपनी नई mid size premium hatchback car Altroz के electric version को इंडियन मार्केट में लॉन्च करने वाला है। इस गाड़ी को इंडियन रोड्स पर टेस्टिंग के दौरान काफ़ी ज़्यादा बार स्पाई किया जा चुका है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Tata Altroz EV के एक्सपेक्टेड प्राइसेस, इस गाड़ी की इंडिया लॉन्च डेट और इस गाड़ी के साथ मिलने वाली रेंज और इस गाड़ी के फीचर्स के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन जानने के लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहें। तो चलिए देखते हैं आज की ये वीडियो। सबसे पहले बात करते हैं Altroz EV के लुक्स एंड डिज़ाइन की। लुक्स में इस गाड़ी का डिज़ाइन 80 to 90% similar होने वाला है Altroz के स्टैंडर्ड वेरिएंट से, लेकिन टाटा मोटर्स ने इस गाड़ी के डिज़ाइन में थोड़े चेंजेस कर दिए हैं। जैसे कि इस गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल में हमें नई टाटा मोटर्स की बैजिंग इलेक्ट्रिक वेरिएंट की बैजिंग मिला करेगी। इसके अलावा इस गाड़ी के हेडलैम्प्स का डिज़ाइन भी पूरी तरह से बदल दिया गया है। इस गाड़ी की साइड प्रोफाइल में हमें नए डिज़ाइन के एलॉय व्हील्स मिला करेंगे, जिससे Altroz EV का डिज़ाइन पहले से ज़्यादा प्रीमियम और स्टाइलिश हो जाएगा। इसके अलावा Tata Altroz के साथ हमें काफ़ी सारे नए फीचर्स मिला करेंगे, जैसे कि इस गाड़ी के इंटीरियर में हमें नए डिज़ाइन का स्टीयरिंग व्हील, नया डैशबोर्ड और नई टच स्क्रीन मिला करेगी। इसके अलावा इस गाड़ी में हमें वेंटिलेटेड सीट्स का भी ऑप्शन मिल सकता है। तो चलिए अब बात करती हैं Tata Altroz EV के साथ मिलने वाली रेंज की। इस गाड़ी के साथ हमें अबाउट 30 किलोवाट तक की बैटरी मिलेगी, जिसमें ये गाड़ी अबाउट 500 किलोमीटर तक की रेंज दे सकती है। तो चलिए अब बात करती हैं Tata Altroz EV के प्राइसेस और इस गाड़ी की लॉन्चिंग के बारे में। एक रिपोर्ट के हिसाब से Tata Altroz EV के बेस मॉडल का प्राइस लगभग 10 लाख रुपीस और इस गाड़ी के टॉप मॉडल का प्राइस लगभग 12 लाख रुपीस एक्स शोरूम डेली होने वाला है। और इसी के साथ टाटा मोटर्स इस गाड़ी को अप्रैल 2022 तक इंडियन मार्केट में ऑफिशियली लॉन्च कर सकता है। सो गाइस, आपको Tata Altroz EV कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं और ऐसी बेहतरीन वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.